गुड मॉर्निंग, जय Hind. I am Rahul और welcome on my channel. आज है 27 अक्टूबर 2024 और आज का हम लोग देखेंगे इम्पोर्टेंट करंट अफेयर। तो पहला है करंट अफेयर इटली न्यूज़ में है, इसलिए इसको हम लोग देखेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे first India Italy bilateral cyber dialogue जो है हुआ है दोनों के बीच, कहाँ पे? इंडिया में हुआ है। तो ये ध्यान में रखना, करंट में पूछा जा सकता है। ओके, तो इसलिए हम लोग इटली को मैप में देखेंगे क्योंकि इटली मैप में बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके आसपास जो है बहुत सारा सी है और बॉर्डर कंट्रीज है, ठीक है। मेडि-, खासकर मेडिटेरियन सी में हम लोग, अ, लोकेशन को समझेंगे। तो बेसिकली अभी हम लोग मैप में भी दे, दे, देखेंगे, लेकिन पहले उसके थ्योरी को देखते हैं। तो इसका लोकेशन बेसिकली है साउथ सेंट्रल यूरोप में है। ओके, इससे बॉर्डर शेयर करते हैं France, Switzerland, Austria, Slovenia. Okay, चार कंट्री जो है लैंड बॉर्डर शेयर करते हैं। इसके साथ ही इसका बॉर्डर मेडिटेरियन सी से लगता है, आयोनियन सी उसी में मेडिटेरियन में पार्ट है, ठीक है। Ionian Sea and the Adriatic Sea और द, टायरियन सी। ओके, तो ये चार सी लगते हैं उसमें, ठीक है। यहाँ की जो मेजर रिवर है वो है पो और एडिज और टेवर, ठीक है। तीन रिवर खास हैं और यहाँ हाईएस्ट पॉइंट है माउंट ब्लैंक, तो ये ध्यान में रखना। इसकी क्लाइमेट जो है मेजरली यहाँ पे जो है मेडिटेरियन क्लाइमेट पाई जाती है। ओके, जहाँ मेडिटेरियन क्लाइमेट मतलब, अ, जहाँ पे ठंड में बारिश होती है। ओके, तो यहाँ जो है और सिट्रिक फ्रूट बहुत सारे होते हैं, नींबू, संतरा और ये अंगूर की खेती होती है, जिससे यहाँ पे जो है अल्कोहल बियर इंडस्ट्री डेवलप हुआ है। ओके, तो हम लोग अब मैप में देखेंगे, ये है इटली। इसके देखो वेस्ट में क्या है, लिगोरियन सी। ओके, एंड यहाँ पे इसके ईस्ट में देखो एड्रियाटिक सी, साउथ में है आयोनियन सी। ओके, जो कि सभी मेडिटेरेनियन के पार्ट हैं। इसका है सार्डिनिया आइलैंड है, सिसिली आइलैंड है, तो ये सब आप ध्यान रखना। ओके, बॉर्डर देखो इससे फ्रांस, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रिया, स्लोवेनिया, ये चार इससे बॉर्डर शेयर करते हैं। ओके, इसके कुछ सिटी हैं जैसे मिलान है नॉर्थ में है, ये ध्यान रखना। वेनिस भी नॉर्थ में है। ओके, एंड रोम है, नेपल्स है, ये सब ध्यान रखना। बारी है, ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट करंट अफेयर पे। नेक्स्ट है second number laser interferometer space antenna LISA. तो बेसिकली ये, आ, ये जो है इसे शॉर्ट फॉर्म में लीसा बोलते हैं, लीसा मिशन। ये बेसिकली ईएसए का है, सॉरी ईएसए का है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है, ओके। लेकिन इसका पार्टनरशिप जो है नासा के साथ है, तो ध्यान रखना ये किसका है, लेड बाई ईएसए है, यानी कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी, लेकिन पार्टनरशिप नासा के साथ भी है, ठीक है। तो नासा ने इसका प्रोटोटाइप डेवलप किया है, ओके, इसलिए ये न्यूज में है। जो टेलीस्कोप बिल्ड किया गया है वो पार्ट ऑफ लीसा का है, ठीक है, क्योंकि दोनों लोग एक साथ काम कर रहे हैं, दोनों एजेंसी। ये basically first space based observatory है, डेडिकेटेड है to study, to study the gravitational wave को ये स्टडी करेगा तो पूछ लेगा क्वेश्चन कि लीसा कौन लीड कर रहा है, तो ईएसए लीड कर रहा है। क्या करेगा, तो इसका पर्पज है ग्रेविटेशनल वेव को समझना या पढ़ना। ये भविष्य में जो है ट्वेंटी थर्टीज़ यानी कि 2030 के बाद जो है इसे लॉन्च किया जाएगा, ओके, तो ये ध्यान रखना। नेक्स्ट है स्पाइस 2000, स्पाइस 2000 बम बेसिकली इजराइल ने लॉन्च किया है, ठीक है, किसके लिए, टू डिस्ट्रॉय ये बिल्डिंग इन लेबनान में। तो इसका स्पाइस का फुल फॉर्म होता है smart precise impact cost effective, ठीक है। तो ये ध्यान रखना किसका है, स्पाइस 2000 बम तो इजराइल का है, तो ध्यान रखना। नेक्स्ट चलते हैं फोर्थ नंबर करंट अफेयर को देखते हैं। Recently Asiatic golden cat news में बना हुआ है, ठीक है, क्यों, क्योंकि ये देखा गया है spotted Assam Manas national park में, ठीक है। तो ये पूछ लेगा एशियाटिक गोल्डन कैट कहाँ देखा गया है, तो ये असम के मानस नेशनल पार्क में देखा गया है। मानस ये है देखो, ठीक है, असम का मैप है। असम में जो है सेवन नेशनल पार्क है। रायमोना सबसे वेस्ट में है और सबसे ईस्ट में कौन है, आ, देहिंग पटकाई, ओके। इसके साथ और है जैसे मानस के बाद ओरंग, नमेरी, काजीरंगा, डिब्रू सैखोवा और दिहिंग पटकाई, तो ये सब नेशनल पार्क है। सबसे लेटेस्ट नेशनल पार्क जो है ये है दिहिंग पटकाई नेशनल पार्क, ओके। तो सात नेशनल पार्क हैं, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, फिफ्थ करंट अफेयर को देखते हैं। Basically union minister of fisheries animal husbandry and dairy, तो ये मिनिस्ट्री किसके पास है, तो ये लल्लन सिंह यानी राजीव रंजन सिंह जो बिहार के हैं, जदयू के लीडर हैं और प्रेसिडेंट वो हैं, उन्होंने जो है लॉन्च किया है इक्कीसवां लाइव स्टॉक सेंसस, ठीक है। किसके लिए होता है ये, अपडेट करेगा डाटा को लाइव स्टॉक पॉपुलेशन, जितने भी जानवर हैं अपने जैसे बफेलो, काऊ, गोट, इन सब को जो है काउंट करके डाटा देगा। ये एवरी पाँच, एवरी फाइव ईयर पे होता है, हर पाँच साल पे। तो ये पूछ लेगा क्वेश्चन कि कितने साल पे होता है, तो पाँच साल पे होता है। कौन कराता है, तो ministry of fisheries animal husbandry and dairy कराता है। कौन सा लाइव स्टॉक सेंसस, तो इक्कीसवां है।
लास्ट जो बीसवां था ट्वेंटी, वो जो है 2019 में हुआ था और फर्स्ट जो है 1919 में हुआ था। तो इतना फैक्ट इससे तैयार हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं सिक्स नंबर पे मेटा, जो कि फेसबुक की पेरेंट कंपनी है, ध्यान रखना। और इंडिया एआई इन्होंने अनवील किया है centre for the generative AI, कहाँ पे, क्या नाम है उसका, सृजन, ओके, कहाँ पे, आईआईटी जोधपुर में, तो ये ध्यान रखना। नेक्स्ट है रमेश पोखरियाल निशंक के जो former chief minister of Uttarakhand थे, इन्होंने जो है यूनिक इनिशिएटिव लॉन्च किया है राइटर्स विलेज का, कहाँ पे, देहरादून के आसपास। तो ये ध्यान रखना राइटर विलेज कहाँ हुआ है, तो ये उत्तराखंड में जो है इनिशिएटिव किया गया है, ठीक है। ये ऐसे पूछ लेगा कुछ किस स्टेट में स्थापित किया गया है, तो ऐसे पूछेगा तो आप उत्तराखंड। नेक्स्ट है एट नंबर पे यूनाइटेड किंगडम यानी कि ब्रिटेन बिकेम फर्स्ट कंट्री बना है to stop the electricity production from the coal. Coal से अब वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन जनरेट नहीं करेंगे, ओके। तो ये पहली कंट्री है, याद रखना, यूनाइटेड किंगडम। नाइन नंबर है असोला भाटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो ये कहाँ पे, सदर्न दिल्ली से भी लगता है, मतलब थोड़ा इसका सदर्न दिल्ली में भी है, दिल्ली में भी पार्ट है। और जो है फरीदाबाद, गुरुग्राम, हरियाणा स्टेट में पाते हैं, ठीक है। तो ये तीनों ज़िले में पाए जाते हैं। यूपी का भी सदर्न दिल्ली में, सॉरी दिल्ली के सदर्न दिल्ली में और फरीदाबाद गुरुग्राम में पाया जाता है, ठीक है। अब ये basically southern ridge of Delhi, जो सदर्न रिज दिल्ली में है जो, उसमें भी ये अरावली का पार्ट है सब। तो ये northern terminal of the Aravalli hill range का पार्ट है, which is one of the oldest mountain range है, सबसे ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज है भारत का, तो ये भी ध्यान रखना, ठीक है। ये अरावली का पार्ट, ये गुजरात से लेकर दिल्ली तक फैला है। ये बेसिकली पार्ट है, जो ये रिज है पार्ट है Sariska wild life, sorry Sariska Delhi wild life corridor का, ओके। सरिस्का टाइगर रिजर्व कहाँ पे है, राजस्थान में है और ये दिल्ली तक है, ठीक है। कौन, Sariska Delhi wild life corridor, तो ये ध्यान रखना। सरिस्का कहाँ पाया जाता, कहाँ है, अलवर में, अलवर जिला राजस्थान। नेक्स्ट है union railway minister Ashwini Vaishnaw जो है लॉन्च किए हैं शेतकारी समृद्धि किसान स्पेशल ट्रेन, ये ध्यान रखना, ये ट्रेन लॉन्च की गई है, तो ये बेसिकली महाराष्ट्र को दिल्ली से जोड़ेगी, ध्यान रखना, ओके।
नेक्स्ट है इंटरनेशनल गीता महोत्सव मनाया जाएगा कहाँ पे? कुरुक्षेत्र हरियाणा में। कब? नवंबर 28 यानी 28 नवंबर से लेकर 15 दिसंबर तक, ठीक है। इसका काम क्या है? बेसिकली ये अपने इंडियन हेरिटेज को, स्पिरिचुअलिटी को, कल्चर को प्रमोट करेगा, ठीक है। नेक्स्ट है seventeenth urban mobility India conference and the exhibition commence today, कहाँ पे? गांधीनगर गुजरात में जो है ये हुआ है। क्या? Seventeenth urban mobility India conference and the exhibition. तो ये कौन कराता है इसको? Ministry of the housing and urban affair कराता है। बेसिकली ये अर्बन ट्रांसपोर्ट पर discussion के लिए होता है। Okay, then thank you very much. आज इतना ही करंट अफेयर था। नेक्स्ट मिलते हैं 28 अक्टूबर को। Okay, thank you.